आप सभी को मेरा प्रणाम हर्बल रेमिडीज और नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है मेत्रो आज बात करेंगे जल धनिया रेनन कुलसी फैमिली का यह प्लांट है रेनन कुलस इसकली रेटर्स साइन्टिफिकली हम इसको जानते हैं इसमें पुछ लोग इसको जल पीपल जैसे दिख रहा है लेकिन कॉमन नेम के कारण काफी समस्या हो जाती है तो इसको साइन्टिफिक नेम से ही जानना ज्यादा उचित होगा धनिया के तरह दीखने वाला इसका यह लीव होते हैं और इस प्लांट के अंदर हाइली मेडिशिनल कंपोनेंट्स पाए जाते हैं मि इस प्लांट के अंदर होता है इस प्लांट का उप्योग हम यूट्रोफिकेशन में करते हैं क्या होता है इरिगेशन के बाद न्यूट्रियंट्स की लीचिंग हमारे पॉंड्स में भी हो जाती है जिसके कारण वहां बहुत सारा डवलोप्मेंट हो जाता है और इसके कारण फाइटो प्लांट्स की प्रोड़क्टिविटी बढ़ जाती है और जो जीवजन तो जल में रहते हैं उनको अक्सिजन नहीं मिल पाती है और वो मर जाते हैं तो इसके निवारन के लिए हम इस प्लांट का इसके प्लांट के लिए आप इसको इप्योग मिलाना चाहते हैं तो इसको आप कल्टिवेट कीजिए जहां पे हेवी मेटल्स ना हूं क्योंकि यह हेवी मेटल्स के साथ कंपाउंड बना लेता है और बाद में रियक्शन अपनी सो करता है यह हमारे सर्कुलेशन सिस्टम को इंप्रूव करता है बलड के सर्कुलेशन को प्रमोट करके और बलड में जो बलड स्टेसिस के रिमूव करने में विशे साहिक होता है कफ को एक्सपल करता है वोमिटिंग को यह इंड्यूस करता है और कई बार एक्सेस गर्मी के कारण या हीट के कारण लिवर की समस्या हो जाते हैं गंड माल की समस्या हो जाती है स्क्रोफिला जिसको भेहते हैं इसको आप पेस्ट बनाकर लगा दीजिए असानी से ठीक कर देता है स्नेक या स्कॉर्पन वाइट की प्रॉलम है यह एंटिडोट का कारे करता है चाहे चाहे बिच्छू का काटा हो चाहे सापने काटा हो जब इसमें आप इसको लगा सकते हैं बुखार को अस्थमा को बुखार के लिए अस्थमा के लिए गाउट की समश्या के लिए रूमेटिजम के लिए इन सब के लिए हम इसको उप योग मिला सकते हैं कई बार मित्रो पहले क्या होता था कि प्लेग के कारण गांठे बन तो उन गाठों पे भी इसका पेस्ट बनाकर लगा जाता था जो की बहुत अच्छा है कारे करता है। एधोरोड शप्लीन के रेमेडियेसिन में बहुत अच्छा कारे करता है कंभ Was cannot apply करते हैं बहाँ उपयोग में लाते हैं आप में सी अधी बना लिजिस और उसको पेश्ट बनाकर लगा सकते हैं बहुत अच्छा लगा सकते हैं इसके अंदर जो एमनेन नाम का जो कमपाउंट पाया जाता है वो वूंड हीलर का कार्य करता है एंटी बैक्टिरियल एंटी फंगल एंटी वारिल एक्टिविटि उस एनिमोनन की होती है और। यह इंफ्लामेशन को कम करने वाला भी होता है, इसके अलावा इसमें और भी कई घटक पाया जाते हैं, जैसे कि एपीजैनिन, प्राइसीन, लुटियोलिन, स्कोपोलेटिन नाम की घटक पाया जाते हैं, ये नैचुरल एंटिबायोटिक का कारे करता है, क्योंकि मुख्य रूप से पोटेंट घटक इसके अंदर पाया जाते हैं, तो ज्यादा मात्रा में लेना टॉक्सिक हो सकता है, ये लो कलर के इसके फ्लावर्स हैं, और इसके फ्रूटिस कंडिशन में, पिपली की जैसे दिखने वाले इसके फ्रूट्स आप लेक रहे होंगे, कुछ लोग इसको ज इसका प्रभाव ये प्लेसेंटा को क्रोस करता है, और इसका प्रभाव माताओं के दुग में भी होता है, जो कि बच्चे को नुक्सान कर सकता है, लेक्टेटिंग मदर्स और प्रेजनेंट वेमन इसका विसेश ध्यान रखें, फुट कोर्ण के लिए तो रामबान उसदी हो जाती है, उसका ये निराकरण करता है, लोकल भासा में कुछ लोग इसको कंदीरा की नाम से भी जानते हैं, या कुछ लोग इसको प्वाइजनेस बटरकप भी इसी को कहते हैं, तो कई सारे नामों से इसको जाना जाता है, और साइंटिफिक नाम से जानना जाना जाना ज परचित होता है मित्रो इसका scientific identification बहुत जरूरी है इसको पिपली समझ कर उपयोग करना आनिकारक हो सकता है क्योंकि यह highly poisonous plant है इसीज का भी आप विसेश ध्यान रखिए वो देखने में भले ही धनिये जैसे लगते हों लेकिन उपयोग में धनिये से बिल्कुल अलग हैं मित्र झाल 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 झाल